ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएँ। हमारे अभियान का सहयोग करने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ।
सच्चाई यह है कि उससे पहले ही छवि बदलने की कोशिश की गई। योगी आदित्यनाथ आज़मगढ़ में आए थे 2007 में, उस वक्त आज़मगढ़ से कोई गिरफ्तारी नहीं हुई थी। उन्होंने आतंकगढ़ सबसे पहले उसी भाषण में कहा था 2007 में।
जहाँ तक इनकाउंटर की बात है, योगी के आने के बाद लगातार इनकाउंटर बढ़े हैं। और बढ़े किसके हैं? सिर्फ दलित, ओबीसी या मुस्लिम।
उत्पीड़न तो ऐसे थे कि भारत बंद के दौरान 48 लोगों की गिरफ्तारियाँ हुई और 48 लोगों में जो थे चार नाबालिग बच्चे थे जिनके एग्ज़ाम्स भी छूट गए।
ChalChitra Abhiyaan में आपका स्वागत है। हम अभी आज़मगढ़ ज़िले में हैं। एक समय था जब आज़मगढ़ ज़िला अपने साहित्यकारों के लिए मशहूर था, अपने साहित्य, अपनी कला के लिए मशहूर था, अपने कलाकारों के लिए मशहूर था। एक समय था जब आज़मगढ़ अपने प्रगतिशील आंदोलनों के लिए मशहूर था, लेकिन पिछले एक दो दशकों में आज़मगढ़ की छवि कुछ बदली है। अचानक बोला गया कि ये आज़मगढ़ नहीं, आतंक का गढ़ है। न जाने कहाँ कहाँ से कितनी बार आज़मगढ़ के नागरिकों पर इल्ज़ाम लगाया गया, आज़मगढ़ को बदनाम किया गया कि यहाँ पर आतंकवादी हैं, यहाँ पर माफिया है, यहाँ पर क्राइम बहुत ज़्यादा है। और उसी सिलसिले में यहाँ पर बहुत सारे लोगों पर कभी रासुका जैसे कानून के तहत लोगों को यहाँ पर अरेस्ट किया गया, कभी एंटी Terror स्क्वाड ने यहाँ से लोगों को उठाया है, कभी यूएपीए जैसे ड्रैकोनियन कानूनों के तहत लोगों को उठाया है। अभी हमारे साथ आज़मगढ़ ज़िले के Rihai Manch संगठन के कई सारे मानवाधिकार कार्यकर्ता हमारे साथ हैं। कई बार यहाँ पर जब लोगों को आतंकी, आतंक के चार्जेस पर उठाया गया है या किसी और चार्ज पर भी उठाया गया है या इनकाउंटर्स हुए हैं, तब उस पर जब शक होता है कि शायद गलत मंशा से उठाया गया है, तो Rihai Manch ने अक्सर ऐसे केसेस में हस्तक्षेप किया है, लोगों की कानूनी मदद करने की कोशिश करी है और अन्य रूप से भी मदद करने की कोशिश करी है। Rihai Manch के जितने भी यहाँ पर साथी हैं, आप सबका ChalChitra Abhiyaan में बहुत बहुत स्वागत। सबसे पहले ये बताइए कि ये छवि आज़मगढ़ की कब से बदलनी शुरू हुई आपके हिसाब से? और
देखिए, आज़मगढ़ को बदनाम करने की कोशिश, जैसा आपने बताया कि एक छवि बनाने बनी है आज़मगढ़ की, तो कुछ घटनाएँ, आतंकी घटनाएँ, बहुत साफ कहना चाहिए, उसमें गिरफ्तारियाँ हुई हैं और ये माना जाता है कि उसी समय से छवि बदलनी शुरू हुई है। लेकिन सच्चाई ये नहीं है। सच्चाई ये है कि उससे पहले ही छवि बदलने की कोशिश की गई। योगी आदित्यनाथ आज़मगढ़ में आए थे 2007 में, उस वक्त आज़मगढ़ से कोई गिरफ्तारी नहीं हुई थी। उन्होंने आतंकगढ़ सबसे पहले उसी भाषण में कहा था 2007 में।
उसके बाद पहली गिरफ्तारी हुई है 2007 में ही, लेकिन दिसंबर में हुई है और बहुत चर्चित रहा है मामला यूपी कचहरी ब्लास्ट के मामले में तारिक कासमी को गिरफ़्तार किया गया था।
हम्म।
और शायद ये पहला मौका था कि जब आतंकवाद के आरोप में किसी को गिरफ़्तार किया गया हो और आंदोलन चला हो।
हम्म।
और यहाँ बच्चा बच्चा ये जानता था कि चेक पोस्ट एक जगह है, शंकरपुर चेक पोस्ट, वहीं से उनको उठाया गया था 12 दिसंबर 2007 को। 10 दिन के आंदोलन के बाद उनको 22 दिसंबर 2007 को बाराबंकी से गिरफ़्तार दिखाया गया था। हालाँकि उनको कई मामलों में सज़ा हो चुकी है, अदालती प्रक्रिया अपनी जगह, गवाह सबूत का मामला अपनी जगह, लेकिन आज़मगढ़ में कोई ये मानने के लिए तैयार नहीं है, मुसलमान या गैर मुस्लिम। आजकल एक चीज़ ये भी चली है कि मुसलमानों की शायद अलग राय हो और गैर मुस्लिमों की अलग राय हो, लेकिन यहाँ एक मत है कि हकीम तारिक को गलत तरीके से पहले उठाया गया, उसके बाद प्रताड़ित किया गया अवैध हिरासत में रख करके, फिर गैर कानूनी तरीके से उनको हथियार के साथ गिरफ्तार दिखाया गया बाराबंकी से। और फिर सितंबर 2008 में बाटला हाउस इनकाउंटर होता है। कई बार हमसे ये सवाल पूछा गया कि आखिर आज़मगढ़ के ही लड़के क्यों? तो हम इस सवाल को हमेशा टालते रहे हैं, लेकिन मैं बहुत साफ ये कह दूँ कि आतंकवाद के नाम पे जो भी गिरफ्तारियाँ होती हैं उसमें आईबी की भूमिका होती है और आईबी हिंदुस्तान की सबसे ताकतवर एजेंसी है जो किसी के प्रति जवाबदेह नहीं है। वो आंदोलन एक तरह से आईबी को चुनौती थी और उसने एक बड़ा हमला किया आज़मगढ़ पे सितंबर 2008 में बाटला हाउस इनकाउंटर के नाम पर, और उसके बाद बड़े पैमाने पे यहाँ से गिरफ्तारियाँ हुई। लेकिन एक बार फिर आंदोलन चला, आज़मगढ़ ने उसके सामने सर नहीं झुकाया और इतना ज़्यादा प्रचारित किया गया। वो आतंकगढ़ जो 2007 में मेरे ख्याल से मई या जून का महीना था, योगी आदित्यनाथ ने कहा था, एक बार फिर मीडिया में वही हेडलाइन बना और फिर आतंकगढ़ से आतंकी नर्सरी। लेकिन उन तमाम दुष्प्रचारों के बावजूद हमने हमें इस पे गर्व भी है कि हमने लोगों का भरोसा जीता है यहाँ। उन सारे लड़कों का आज भी वो विचाराधीन है मामला भी अदालतों में, लेकिन जनता की अदालत ने बड़े पैमाने पर संजरपुर आकर के लोगों को ये बता दिया है कि ये लड़के बेकसूर हैं। बाकी गढ़े हुए सबूतों पर और किस किस तरह से मुकदमात चलते हैं, यहाँ एक अलग, ये एक अलग मसला है। और आज जिस हद तक अदालतों पे दबाव है एजेंसियों का, खुद सरकार का, तो अदालती फैसले हमें जो उम्मीद है कि शायद निचली अदालतों से तो हमें इंसाफ मिलने वाला नहीं है। बाद में अगर राजनीति कुछ बदली तो ऊपरी अदालतों से हमारे लड़के बिल्कुल बेगुनाह साबित होंगे।
आपने कहा कि 2007 में यहाँ पर सबसे पहले योगी जी ने आकर बोला था कि आ, ये आज़मगढ़ नहीं आतंक का गढ़ है। आज वही योगी जी मुख्यमंत्री हैं। ये आज़मगढ़ में योगी जी के पिछले दो साल में जब से ये मुख्यमंत्री बने हैं, क्या आपको किसी किस्म का इसमें बढ़ोतरी देख रहे हैं इनकाउंटर्स, अरेस्ट, इस तरह की चीज़ों में?
जहाँ तक इनकाउंटर की बात है, योगी के आने के बाद लगातार इनकाउंटर बढ़े हैं। और बढ़े किसके हैं? सिर्फ दलित, ओबीसी या मुस्लिम। अगर आप देखा जाए तो आज़मगढ़ के दो तीन बड़े चर्चित जो अपराधी हैं वो अपर कास्ट से हैं, वो घूम रहे हैं बाहर। चालीस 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 पचास पचास नामजद हत्याओं का मुकदमा है, लेकिन वो घूम रहे हैं, कुछ नहीं उनके ऊपर कार्रवाई हो रही।
उनके ऊपर कोई इस तरह की
बाकी जो छोटे लोग हैं या बस ऐसे ही नाम डाल दिया, नामजद कोई नहीं। अभी जितने लड़के मारे गए इनकाउंटर में, मार दिए गए हैं, वो नामजद एक भी एफआईआर उनके ऊपर दर्ज नहीं है, पुलिस द्वारा उनका नाम डाला गया है। तो ये आप देखेंगे बहुत सारे गरीब बच्चे जिनकी पैरवी करने वाला कोई ना हो, ऐसे लोगों को टारगेट करके मारा है। सबसे बड़ी बात यह है कि योगी जी खुद अपराधी प्रवृत्ति के आदमी हैं, वो हिंसा ही चाहते हैं, जबकि हमारा संविधान किस लिए बना हुआ है? अगर किसी ने कोई क्राइम किया है तो आप उसे अरेस्ट करो, जो साक्ष्य है साक्ष्य आप पेश करो, अदालत सजा देगी उनको संविधान के हिसाब से, जो सीआरपीसी आईपीसी हमारी बनी है। तो आप कौन होते हैं लोगों को मारने वाले? सीधे सीधे ये आप हत्या करवा रहे हैं। हम इनकाउंटर नहीं मानते, ये हत्या कहते हैं, ये हत्या आप करवा रहे हैं।
योगी जी खुद बता रहे हैं तीन हज़ार से ज़्यादा हमने एनकाउंटर कर रखे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर। तो ये एक सोचने वाला आंकड़ा है। आप तीन हज़ार एनकाउंटर करने का श्रेय लेते हैं, आप लोगों को गोलियाँ मारते हैं, बाईस बाईस गोलियाँ मारी गई हैं, एनकाउंटर होता है, रिवर्ट में गोली चलती है, अगर एक गोली लग जाए जिस व्यक्ति को, वो अपाहिज होकर गिर जाता है। पहली गोली पैर में मारी जाती है, वो अपाहिज होकर गिर जाता है। जो व्यक्ति गिर चुका है उसका शरीर सुन्न हो जाता है। अगर आप गो, गोली के बारे में रिसर्च करेंगे, एक गोली लगने के बाद में पैरालिसिस जैसी स्थिति ऑटोमेटिकली बन जाती है। आप किसी व्यक्ति को 22 गोली कैसे मार सकते हैं? इवन हाथी को भी मारने के लिए पाँच से सात गोली बहुत होती है।
इनकाउंटर्स यहाँ पर, फेक इनकाउंटर्स आप बोल रहे हैं जिनको यहाँ पर हुए हैं, आ, उनमें से कितने लोग ऐसे होंगे जो जिसको हाफ इनकाउंटर्स बोलते हैं, जिनको गोली लगी लेकिन मौत नहीं हुई, लेकिन घायल हैं बुरी तरह से, या फिर जिनकी मौत हो चुकी है। आ, कितने ऐसे लोग हैं जिनके परिवार केसेस लड़ रहे हैं पुलिस के ख़िलाफ़? आप आप लोग उसी मुद्दे पर काम भी कर रहे हैं तो
सात इनकाउंटर हुए हैं, जिसमें छः इनकाउंटर आज़मगढ़ के हैं, एक इनकाउंटर मऊ का है, जिसमें तीन दलित हैं, एक यादव है बैकवर्ड है दो बैकवर्ड है एक सिंह है
सिंह बोले तो?
सुजीत ठाकुर।
वो अदर डिस्ट्रिक्ट।
और अडर हाँ आज़मगढ़ डिस्ट्रिक्ट में हुआ है मगर मऊ डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता है। इस तरह से और जिसमें छः एक पासवान है जिसका उस परिवार में कोई है नहीं नहीं पाँच सात इनकाउंटर्स में पाँच परिवार जो है आज जो है लड़ाई जो है न्यायालय में जो है लड़ने के लिए तत्पर हैं।
तो कुल मिला के सात इनकाउंटर्स हुए हैं।
जो डेथ
नहीं ये
जी।
जो डेथ
जो मार दिए गए हैं।
ये वो हैं तो बताइए ना थोड़ा हाँ ये वो हैं जो मार दिए गए।
जी। जो मार दिए गए हैं सात इनकाउंटर जो मतलब जो है पुलिस पुलिस द्वारा जो है हत्या कर दी गई जिनकी।
और उसके अलावा जिनको हाफ़ इनकाउंटर्स बोलते
और हाफ़ इनकाउंटर्स लगभग जो है
पचास।
एट्टी फाइव हैं।
एट्टी फाइव हाँ।
एटी फाइव पचासी हैं।
जी जी हाफ़ हाफ़ इनकाउंटर्स हैं। उसके अलावा जो उनके साथ गिरफ़्तार किए गए हैं एक जैसे एक एक मुठभेड़ दिखाई जाए मुठभेड़ तो साथ में है इस तरह से लगभग जो है दो सौ के लगभग पहुँचे।
जी और उसमें साथ ही कोई बना दो सौ के लोग अरेस्टिंग अब मुझे बताइए जो लोग जो पचासी हैं जिनके हाफ़ इनकाउंटर्स हैं उनमें बाय एंड लार्ज लोग किन समाज समाजों से हैं?
बैकवर्ड हैं माइनॉरिटीज़ के मुस्लिम हैं दलित हैं।
बैकवर्ड माइनॉरिटी और दलित हैं।
और इसमें फॉरवर्ड भी हैं ब्राह्मण भी हैं।
कितने होंगे लगभग?
ब्राह्मण संख्या लगभग मुझे लगता है दस के लगभग दस बारह है। और सिंह जो है ठाकुर ये भी लगभग संख्या इसी के लगभग है।
और बाकी पैंसठ के करीब?
पैंसठ के करीब जो है जो है मुस्लिम दलित और ओबीसी के लड़के हैं।
अभी ये भी देखा गया है कि जब से योगी जी मुख्यमंत्री बने हैं तो रासुका के तहत भी बहुत लोगों को गिरफ्तार किया गया है। पिछली सरकारों में भी हुआ था यूपी में, लेकिन संख्या डेफिनेटली बड़ी है प्रतिशत बड़ा है। उसके बारे में आप में से कोई अगर बताएँ, यहाँ पर आज़मगढ़ में स्पेसिफिकली इस तरह के केसेस आपको देखने को मिले?
अभी चार केस हैं यहाँ पे वो मुस्लिम समाज के हैं।
चारों के चारों मुस्लिम हैं, ठीक।
जी। जिसमें से अभी कुछ लड़कों को जो जेल में हैं अभी कुछ लड़कों का अंडा सेल में रखा हुआ है वो अंडा सेल कोई होती है।
हाई सिक्योरिटी
सिर्फ़ एक आदमी को उसमें आदेश है एसडीएम का बाकी किसी के नहीं लेकिन कोई बहुत सारे लड़कों को अंडा सेल में भी पुलिस वालों ने रखा है।
तो ये जो चार लोग जो अंडा सेल में हैं मतलब जो NSA के तहत अरेस्ट हुए हैं मुस्लिम हैं उनकी आर्थिक स्थिति कैसी है घरों में?
उसमें तो एक तो पॉलिटिकली एकदम सीधा सीधा पॉलिटिकली उसको अरेस्ट करके वो लगाया है। दो एकदम गरीब नाई की दुकान थी एक की एक दर्जी था। मतलब वो गुमती नहीं होती वो लकड़ी की दुकान होती है बाहर घूमती वो नाई की दुकान थी वो एक दर्जी था। बाकी एक राजनीतिक आदमी एक लड़का था वो दावत उस मामू के यहाँ शादी थी तो वो दावत के लिए मतलब वो बुलाए थे कि खिलाने उलाने के लिए नहीं होता है तो उसके लिए तो उसको अरेस्ट करके।
तो आप कह रहे हैं एक नाई की दुकान चला रहा था एक दर्जी था मतलब आर्थिक रूप से काफ़ी कमज़ोर भी हैं ये तबके जिनको मतलब नेशनल सिक्योरिटी एक्ट रासू का मतलब आप राष्ट्र सुरक्षा पर इन पर एक खतरा मान रहे हैं जो इतने गुर्बत में जीता हुआ तबका है।
जी।
जबकि वहीं आप देखिए ना, बहुत सारे एविडेंस हैं, सारे वीडियो सोशल मीडिया पे सब कुछ है कि किन लोगों ने तोड़ फोड़ की, किन लोगों ने जलाया, किन लोगों ने लूट पूट की, लूटा है, पुलिस वालों ने खुद किया है, लेकिन उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है।
2 अप्रैल के आंदोलन के बाद दलितों के प्रति यहाँ की पुलिस का क्या रवैया रहा, कितने अरेस्ट हुए, कितने उनमें से हम पश्चिम यूपी में तो देखा है कई सारे नाबालिग नाबालिगों को भी जेल में डाला था, यहाँ पर क्या स्थिति है?
बड़े उत्पीड़न हुए, उत्पीड़न हुए। उत्पीड़न तो ऐसे थे कि भारत बंद के दौरान 48 लोगों की गिरफ्तारियाँ हुई और 48 लोगों में जो थे चार नाबालिग बच्चे थे जिनके एग्ज़ाम्स भी छूट गए और पूरे तरीके से मतलब कुछ के ट्वेल्थ के पेपर थे, कुछ BSP बीएससी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट थे या फिर एलेवेंथ के स्टूडेंट थे, उनके एग्ज़ाम्स तक छूट गए। इवन 65 से प्लस 70 प्लस के जो बुज़ुर्ग व्यक्ति थे, ऐसे भी लोग मतलब चार ऐसे लोग थे, उनमें तो एक एक ही कंडीशन ऐसी थी कि जो जो सीधे खड़े भी नहीं हो सकते हैं। आ, उनका नाम मुझे पूरा नहीं याद आ रहा है, उनका नाम सोनकर सर, सरनेम सोनकर था। वो ठीक से खड़े नहीं हो सकते हैं, लेकिन उनको भी उठा के ज़बरदस्ती जेल में डाल दिया गया। जेल में डाल के उनके, और पहले जेल जाने से पहले जो है बहुत बड़ा उत्पीड़न किया गया था लॉकअप्स के अंदर, बहुत बड़े पैमाने पे मारा गया है। मारने के बाद में उन लोगों को जो है पुलिस द्वारा ऐसे चार्जेस लगा के, एक और चीज़ इसके अंदर है, पुलिस यहाँ से कह के भेजती है सभी को कि इनके शरीर पे एक जख्म के दाग नहीं है मेडिकल रिपोर्ट्स में, जबकि मैं खुद उस भारत बंद के, के अंदर था, मेरी भी मेडिकल रिपोर्ट में मैं क्लीन चिट हूँ। लेकिन जब हम जेल जाते हैं, जेल के अंदर भी एक प्रोसीजर होता है, जब हम जाते हैं तो हमारा मेडिकल चेकअप होता है। उस मेडिकल चेकअप के अंतर्गत हमें पाया जाता है कि हमारे शरीर पे इतने जख्म के दाग हैं और इस तरीके के जख्म हैं कि हमें हॉस्पिटलाइज होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हो सकता है हमारी डेथ भी हो जाए। ब्लड की क्लॉटिंग बहुत बड़े पैमाने पे, पीठ पे मतलब पूरी ब्लड की क्लॉटिंग, पैरों पे ब्लड की क्लॉटिंग, तो हमें मतलब हॉस्पिटलाइज होना पड़ता है। हॉस्पिटलाइज होते हैं लोग, चौदह पंद्रह दिन तक हॉस्पिटलाइज रहते हैं।
तो आप कह रहे हैं कि मतलब उठाने के बाद से लेकर जब आप ऑलरेडी कस्टडी में थे वहाँ से लेकर थाने तक आप लोगों को पुलिस ने पीटा है।
जी था, इवन थाने में भी रात को निकाल के गालियाँ देते हुए पीटे हैं। भारत बंद के अंदर उसके बाद में जो है जैसे कि पुलिस का जो रहा रवैया, आज भी रवैया जो है दलित को देख के, दलित अगर जाता है थाने पे तो दलित को इस तरह से ट्रीट किया जाता है। आज योगी जी के शासनकाल में टोटल सवर्ण लॉबी, सवर्ण में भी केवल ठाकुर, ठाकुरों का राज इस समय है। आज़मगढ़ के पुलिस चौकी पे दलाली का सिस्टम ठाकुरों ने कर रखा है। वो जिसे चाहते हैं उसे टारगेट करते हैं, उसके ऊपर मुकदमा लिखवाते हैं, उसे पीटवाते हैं। कोई दलित अपना उत्पीड़न का मामला लेके जाता है तो पुलिस कॉम्प्रोमाइज़ कराने की पूरी कोशिश करती है कि कैसे इनका कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए।
बहुत सारे लोग जो ख़ासकर कि इस तरह के सामाजिक कार्यकर्ता, राजनीतिक कार्यकर्ता जो अमन कायम करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर जो आपकी तरह मानवाधिकार के मुद्दों पर भी काम कर रहे हैं, शायद वो ये कहेंगे कि अब आज के दौर में ये सवाल पूछना ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी मैं ये सवाल पूछूंगा।
कि कहीं ना कहीं जो विपक्ष है विपक्ष ने भी इन मुद्दों को ज़्यादा उठाया नहीं, चाहे मुठभेड़ हो जिनको आप फर्जी मुठभेड़ कह रहे हैं, या रासुका के तहत जिन लोगों को जेल में डाला गया, ज़्यादातर दलित मुसलमान या फिर पिछड़े तबके के थे। इस तरह की जितनी भी स्टेट एक्सेसेस हुई हैं या मानवाधिकार हनन हुए हैं समाज सरकार की तरफ से, उसके ख़िलाफ़ लगभग लगभग विपक्ष भी शांत रहा है। यहाँ तक कि जब एक तिवारी जी का इनकाउंटर हुआ था, तब अखिलेश जी उनके घर तक गए, सब कुछ किया, Akhilesh Yadav जी बोले उस पर, लेकिन बाकी इनकाउंटर्स पर लगभग एक शांति रही है। आम, उस पर आपको क्या लगता है कि विपक्ष भी अपनी जिम्मेदारी निभाने में पूरी तरह, और मतलब आ, आ, अखिलेश जी की जो अखिलेश जी हों या Mayawati जी हों, इनकी पार्टियां हमेशा <coughs> खास करके अखिलेश जी की पार्टी अक्सर बोला जाता है कि अल्पसंख्यकों के मुद्दे उठाते हैं, अल्पसंख्यकों की बातें करती हैं, दलितों के मुद्दे के बारे में वो बोला जाता है बसपा उठाती है, लेकिन जहां इन्हीं समाजों के लोगों पर इतना अत्याचार एक तरह से आ, सरकार से हुआ है, पार्टियां लगभग शांत रही हैं, इनके लीडर शांत रहे हैं इन मुद्दों पर।
देखिए, अभी गुजरात का जो इलेक्शन हुआ है, उस इलेक्शन के बाद कौन बड़ा हिंदू है उस पर पूरा डिबेट चल रही है। न ओबीसी की बात है, न दलित की बात है, न मुस्लिम की बात है। अगर आप उत्तर प्रदेश की बात करेंगे तो सपा बसपा ये मान के चल रहे हैं कि दलित, ओबीसी और मुस्लिम जाएंगे कहाँ, ये हमारे साथ रहेंगे, इनके मुद्दे मत उठाओ। तिवारी जी के मुद्दे उठाओगे तो तिवारी जी का वोट हमको मिल जाएगा। वोट ये तो देंगे ही, जाएंगे कहाँ, बधुआ मजदूर हैं।
बाकी तो मजबूरन आएंगे,
सबसे बड़ी बात यही है कि ये इनको ये पूरा एकदम यकीन है समाजवादी पार्टी को, बसपा को, कि ये तीनों वोट हमारे कहीं जाने वाले नहीं, ये हमारे गुलाम हैं, ये हमारे साथ रहेंगे, इनके मुद्दा उठाने की ज़रूरत नहीं। जबकि एक राजभर का इनकाउंटर हुआ है तो ओम प्रकाश राजभर ने उठाया उस सवाल को, लेकिन हमारे यहाँ मुलायम सिंह यादव सांसद थे, यादव मारा गया, आपने नहीं बोला।
पहली बात तो रासुका का जो आज का इशू जो है, रासुका जो आज़मगढ़ में लगाई जा रही है, हमें ये देखना चाहिए कि योगी जी से पहले Akhilesh Yadav ने गौकशी के मामले में रासुका का शुरुआत की, हमें ये नहीं भूलना चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म।
हम अगर विपक्ष की भूमिका में देखें तो जिन्होंने शुरुआत की रासुका की, वो रासुका का विरोध कैसे करेंगे?
हम्म।
आज रासुका का विरोध करते समय उन्हें उस समय भी तो ध्यान रखना चाहिए था।
तो कहीं ना कहीं सभी जिम्मेदार हैं स्थिति के लिए और उसी का ही फायदा अभी की सरकार उठा रही है।
से सभी जिम्मेदार है इस स्थिति के लिए। अब अब आ, हाँ, और आज जो जनता है, जनता ये ढूंढ रही है कि हमारे लिए कौन कम खतरनाक है।
हम्म।
कुल मिला जुला के खतरनाक तो सभी हैं, लेकिन कम खतरनाक कौन है, इसके ऊपर ये चुनाव रह गए हैं।
आने वाले दिनों में जो ये चल रहा है, अगर उनके सामने विकल्प दिख गया जनता को, सपा बसपा सबको छोड़ देगी। क्योंकि हमारे भूख की बात आप नहीं कर रहे हैं, हमारे रोज़गार की आप बात नहीं कर रहे हैं, हमारे खेती किसानी की आप बात नहीं कर रहे हैं, हमारी सुरक्षा की बात नहीं कर रहे हैं। हम योजनाओं को लेकर क्या करेंगे? जब हम जीवित रहेंगे तब ना हमको योजना चाहिए। गरिमापूर्ण जीवन जीने की बात नहीं कर रहे हैं आप, तो हम कब तक आपको वोट देंगे? अगर यही हाल रहा तो बीजेपी को डायरेक्ट देगा वोट आदमी वोट।
आज़मगढ़ को आतंक का गढ़ नाम दिया गया। बहुत यहाँ Rihai Manch के जो मानवाधिकार कार्यकर्ता यहाँ पर हैं, उनका ये कहना है कि कहीं ना कहीं उस एक इल्ज़ाम के तहत बहुत यहाँ पर जुल्म हुए यहाँ के लोगों पर। जहाँ एक तरफ सरकार से नाराज़गी तो है ही है, लेकिन उसी के साथ साथ विपक्ष के साथ भी एक हताशा है। लेकिन एक वो चीज़ ज़रूर सुनने को आई है कि चाहे राजनीतिक विकल्प ना खड़ा हो, लेकिन एक जन विपक्ष ज़रूर खड़ा हो रहा है, जन आंदोलनों के माध्यम से, अलग-अलग संगठनों के माध्यम से। और ये भी बोला जा रहा है कि आज मजबूरी के तहत शायद इस विपक्ष को फिर से वोट पड़ जाएं, लेकिन अब नए विकल्प भी धीरे-धीरे खड़े होने वाले हैं। ChalChitra Abhiyaan के साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया। जुड़े रहें, चुनावी खबरें आप तक आती रहेंगी।